जानम देख लो मिट गई दूरियां, मैं यहां हूं, यहां हूं, यहां हूं, यहां। जी हां, वीर-ज़ारा का वीर प्रताप सिंह और ज़ारा एक बार फिर cinema हॉल में है और वीर-ज़ारा ने कमा लिए हैं 101 करोड़ रुपए। अब आप कहेंगे भैया जिस जमाने में पठान 1000 करोड़ कमा ले, जवान 1000 करोड़ कमा ले, इसमें 100 करोड़ क्या है? तो मैं आपको बतलाना चाहूंगा, साल 2004 में रिलीज हुई थी वीर-ज़ारा, जिसे डायरेक्ट किया था यश चोपड़ा साहब ने। और क्या आप जानते हैं उस वक्त इस फिल्म ने कमाई की थी 97 करोड़, यानी 97 करोड़। और आज री रिलीज के बाद इस फिल्म ने 101 करोड़ रुपए कमा लिए हैं, यानी कि एक बार फिर लिमिटेड रिलीज के बावजूद दर्शक जो हैं वीर-ज़ारा देखने के लिए जा रहे हैं। और आज मैं आपके सामने पेश करने वाला हूं वीर-ज़ारा का फिल्म review. हेलो, वेलकम, खुशामदीद, नमस्कार। आप देख रहे हैं एक ऐसा शो जिसका नाम है filmybaten with abhisar। दोस्तों, filmybaten with abhisar में आज हम review करने जा रहे हैं वीर-ज़ारा का, इसलिए भी क्योंकि दर्शक एक बार फिर भीड़ लगा रहे हैं वीर-ज़ारा देखने के लिए। सबसे पहली बात, वीर-ज़ारा यश चोपड़ा साहब की सबसे पर्सनल फिल्म थी, यानी कि दिल के बेहद करीब। और मैं आपको बताता हूं क्यों, क्योंकि इस फिल्म की शुरुआत में यश चोपड़ा साहब की आवाज में एक नैरेशन होता है जिसमें आप पंजाब की वादियों को देखते हैं, पंजाब की गलियों को देखते हैं, पंजाब के खेतों को देखते हैं। और एक तरह से कहा जाए दोस्तों तो वीर-ज़ारा एक ट्रिब्यूट था यश चोपड़ा साहब के दिल में पंजाब के लिए जो बेतहाशा मोहब्बत थी ना, वो था, वो ट्रिब्यूट था वीर-ज़ारा पंजाब की धरती, पंजाब के खेतों के लिए। इसीलिए जब यश चोपड़ा साहब की आवाज में वो पूरा नैरेशन आप सुनते हैं ना, तो पंजाब के खेत दिखाई देते हैं। मगर उसके तुरंत बाद Shahrukh खान स्क्रीन पर आते हैं उस गाने के साथ, मेरे दिल बता। और यहां पर एक बार फिर आप यश चोपड़ा की छाप देखते हैं। कौन सी छाप? जी हां, इस गाने की पूरी शूटिंग स्विट्जरलैंड में होती है, पंजाब में नहीं होती। और आप जानते हैं स्विट्जरलैंड यश चोपड़ा साहब के दिल के कितना करीब था। और जहां तक गानों की बात दोस्तों, क्या आप जानते हैं इस फिल्म का संगीत किसने दिया था? स्वर्गीय मदन मोहन ने। जी हां, मदन मोहन की लाइब्रेरी से यश चोपड़ा निकाल के आए थे उनके संगीत के नोट्स, और संगीत के उन्हीं नोट्स पर उन्होंने वीर-ज़ारा का संगीत बनाया था, जिसे अरेंज किया था संजीव कोहली साहब ने। इसीलिए इसके गाने बहुत खास थे और आप जब इनके गानों को सुनते हैं ना तो उसमें वो सिक्सटीज, फिफ्टीज या सेवेंटीज वाली एक हल्की सी सौंधी सौंधी खुशबू आती है। यही खूबसूरती थी वीर-ज़ारा की। इत्तेफाकन दोस्तों, वीर-ज़ारा उस साल की सबसे बड़ी हिट थी और साल 2004 क्या साल था Shahrukh खान के लिए। नंबर 1 वीर-ज़ारा, नंबर 2 मैं हूँ ना, यानी कि Shahrukh खान पूरी तरह से बॉक्स ऑफिस पर छाए हुए थे। मगर आज मैं आपके सामने दो बातें रखने वाला हूँ और ये बहुत ही जरूरी बातें हैं। सबसे पहली बात, क्या वीर-ज़ारा ने, क्या यश चोपड़ा ने वीर-ज़ारा की कहानी के साथ इंसाफ किया? यह ना भूलें, उस साल की सबसे बड़ी हिट थी, मगर वीर-ज़ारा की जो कहानी थी ना दोस्तों, उस कहानी के हिसाब से कायदे से इसे ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर होना चाहिए था। यानी कि जिस मुकाम पर शोले, गदर, हम आपके हैं कौन, खुद Shahrukh खान की दिलवाले दुल्हनिया ले जाएँगे, उस मुकाम पर वीर-ज़ारा को होना चाहिए था, मगर उस मुकाम को वो हासिल ना कर सकी। क्यों, इसकी हम चर्चा करेंगे। और दूसरी बात, क्या आप जानते हैं कि वीर-ज़ारा की कहानी किसने लिखी थी? यश चोपड़ा के बेटे आदित्य चोपड़ा ने। यश चोपड़ा एक काफी अरसे से फिल्म बनाना चाहते थे और उनके सामने कई कहानियाँ आ रही थीं, वो खुद को इंस्पायर नहीं कर पा रहे थे और तब उनके बेटे आदित्य चोपड़ा ने लिखी वीर-ज़ारा। अब मैं आपको एक बात बतलाने वाला हूँ जो थोड़ी कंट्रोवर्शियल हो सकती है। क्या आप जानते हैं कि वीर-ज़ारा दिल वाले दुल्हनिया ले जाएँगे से इंस्पायर्ड थी, उससे प्रेरित थी? चलिए हाथ कंगन को आरसी क्या, हम आपको बताते हैं। दोस्तों, दिलवाले दुल्हनिया ले जाएँगे की क्या कहानी थी? दिलवाले दुल्हनिया ले जाएँगे की कहानी यह थी कि सिमरन यानी काजोल अपने पिता से कहती हैं कि पापा, अब आप मुझसे कहेंगे एक इंसान से शादी कर लो, मगर मुझे सिर्फ एक महीने का वक्त दे दो, मैं यूरोप का टूर करना चाहती हूँ। और वो निकल जाती है और वहाँ पर उसकी मुलाकात होती है राज से और राज से उसकी मोहब्बत हो जाती है। उसके बाद सिमरन पंजाब के गाँव चली जाती है जहाँ उसकी शादी होने वाली होती है। राज उसका पीछा करता है। अगर राज चाहता तो उसे भगा कर ले जाता, मगर राज कहता है नहीं, मैं तुम्हारे मां-बाप से तुम्हारे लिए अनुमति लूँगा। और फिर राज अपना मुकाम बनाने लगता है, लोगों के दिलों में अपनी जगह बनाने लगता है। मगर फिर क्लाइमैक्स आता है, राज की पिटाई होती है और राज जाने लगता है। सिमरन अपने पिता से कहती है बाबूजी मुझे जाने दो, और तब अमरीश पुरी कहते हैं जा सिमरन जी ले अपनी जिंदगी। अब आप कहेंगे कि भैया इसमें वीर-ज़ारा कहाँ से आ गया? तो चलिए वीर-ज़ारा की क्या कहानी थी? वीर-ज़ारा की कहानी कुछ इस तरह थी कि ज़ारा की एक दादी जी हैं जिसका किरदार जोहरा ने निभाया है। जी हां, जोहरा जी ने निभाया था। वो ये कहती हैं कि मैं हिंदुस्तान से आई हूं और जब मैं मर जाऊं तो मेरी अस्थियों को हिंदुस्तान में कीरतपुर में तू बहा आना। तो जोहरा अपनी मम्मी को बताए बगैर हिंदुस्तान चले जाती है और हिंदुस्तान में उसकी मुलाकात होती है वीर प्रताप सिंह से, जो उसकी जान बचाता है। वीर प्रताप सिंह ज़ारा से कहता है कि सिर्फ एक दिन के लिए आप मेरे गांव आइए और मुझे आपकी खातिरदारी करने दीजिए। ज़ारा उसके गांव में जाती है, दोनों करीब आते हैं, इकरार नहीं होता है मगर ज़ारा दिल ही दिल में उससे प्यार करने लगती है। और फिर वीर प्रताप सिंह के जो ताऊजी हैं, चौधरी सुमेर सिंह, जिसका किरदार अमिताभ बच्चन ने निभाया है, वो कहते हैं जा उससे दिल की बात कह दे। मगर जैसे ही वीर प्रताप सिंह ज़ारा को रेलवे स्टेशन छोड़ने जाता है, तब सामने उनका मंगेतर आ जाता है, जिसका किरदार निभा रहे हैं मनोज बाजपेयी। वो अपने दिल की बात बस कुछ देर पहले कह देता है और उसके बाद ये मोहब्बत परवान चढ़ती है। बाद में ज़ारा के घर में काम करने वाली शब्बो वीर प्रताप सिंह को कॉल करती हैं कि आइए उसे ले जाइए, और फिर वीर प्रताप सिंह पाकिस्तान पहुंच जाता है। अगर वीर प्रताप सिंह चाहते तो वह अपने मां-बाप से कहते और शायद उन्हें ले भी जाते, मगर उनकी मां उनके पास आती है और कहती हैं कि अगर तुम हमारी जिंदगी से नहीं गए तो ज़ारा के पिता का इंतकाल हो जाएगा, उनकी मौत हो जाएगी। और फिर वीर प्रताप सिंह कुर्बानी देते हैं और कुर्बानी इस कदर देते हैं कि उन्हें 22 साल जेल में बिताना पड़ता है। अब आप कह सकते हैं यहां पर वीर-ज़ारा की जो राह है थोड़ी अलग हो गई, मगर आप साफ तौर पर देख सकते हैं कि किस तरह से वीर-ज़ारा पर दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे की छाप थी। इसलिए मैंने कहा कि वीर-ज़ारा पर दिल वाले दुल्हनिया का एक बहुत बड़ा हैंगओवर है। दोस्तों, जहां तक इस फिल्म की कहानी की बात है, इसकी शुरुआत होती है लाहौर के एक जेल के साथ। जी हां, जिस जेल में 22 साल से वीर प्रताप सिंह सड़ रहे हैं। जी हां, जासूसी के आरोप में उन्हें जेल में डलवा दिया गया था मनोज बाजपेयी द्वारा डलवा दिया गया था। मगर वीर प्रताप सिंह खामोश रहते हैं। वो ये नहीं कहते हैं कि मैं जासूस नहीं हूं, वो ये भी नहीं कहते हैं कि मैं ज़ारा को लेने आया था, क्योंकि वो जानते हैं अगर वो ऐसा कहते तो ज़ारा बदनाम हो जाती। और उन्होंने वादा किया था ज़ारा की मां से कि मैं अपने घर चले जाऊंगा और मैं कारण नहीं बनना चाहता आपके पति की मौत का। तो वो इतनी बड़ी कुर्बानी देते हैं और उससे भी बड़ी कुर्बानी देते हैं जब वो जेल में अकेले सड़ रहे होते हैं। और यहां पर सामिया सिद्दीकी यानी रानी मुखर्जी उनसे मिलती हैं और उनसे कहानी सुनाने के लिए कहती हैं। और फिर वीर प्रताप सिंह लेकर जाता है उन उस लम्हे में जब उन्होंने प्रीति जिंटा को बचाया था। दोस्तों, जहां तक परफॉर्मेंसेस की बात है, Shahrukh खान के एक बहुत बड़े रेंज को आप देखते हैं, यानी कि वीर प्रताप सिंह, स्क्वाड्रन लीडर वीर प्रताप सिंह, 32 साल का, 30 से 32 साल का स्क्वाड्रन लीडर वीर प्रताप सिंह। और मैं 30 से 32 साल इसलिए कह रहा हूं क्योंकि भारत के अंदर इंडियन एयरफोर्स में आप स्क्वाड्रन लीडर जब बनते हैं तब तक आपकी उम्र जो होती है वो 32 से 36 साल होती है। तो यह मान के चला जा सकता है कि इस फिल्म के अंदर Shahrukh खान की उम्र करीब 32 साल थी, यानी वीर प्रताप सिंह का जो किरदार था उसकी उम्र 32 साल थी। और उसे मोहब्बत हो जाती है ज़ारा के साथ, यानी प्रीति जिंटा के साथ। और फिर कहानी हमें लेकर चलती है पंजाब के अंदर, और यहां पर सलाम करना पड़ेगा यश चोपड़ा साहब की नजर को, सिनेमाटोग्राफी को। बहुत ही खूबसूरत अंदाज में यहां पंजाब को कैप्चर किया गया है। इनफैक्ट अमिताभ बच्चन जो कि ताऊजी हैं Shahrukh खान के, और हेमा मालिनी, इन सब के डायलॉग्स पंजाबी में होते हैं। वीर ज़ारा जब इस वक्त आप देखते हैं ना तो आपको ऐसा लगने लगता है कि आप पंजाबी फिल्म देख रहे हैं, क्योंकि डायलॉग्स सिर्फ और सिर्फ पंजाबी में हैं। अब हो सकता है कि यह एक बहुत बड़ी वजह रही होगी हिंदी हार्टलैंड में या साउथ में इस फिल्म के शानदार बिजनेस ना करने को। मैं एक बात स्पष्ट कर दूं, हिट थी, सुपर हिट थी, मगर जैसे मैंने आपको बताया ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर नहीं थी, यानी कि हम आपके हैं कौन और दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे की कैटेगरी में नहीं थी। यही नहीं, फर्स्ट हाफ में फिल्म की पेस जो है ना वो थोड़ी स्लो है, और ना सिर्फ स्लो है क्योंकि हमें वीर ज़ारा के बारे में बतलाया गया था कि ये एक टाइमलेस क्लासिक है, ये एक ऐसी मोहब्बत है जिसमें एक आदमी अपनी नौकरी छोड़ देता है, पाकिस्तान चले जाता है, फिर इतनी बड़ी कुर्बानी देता है कि वो 22 साल तक जेल में खामोश रहता है। मगर जिस मोहब्बत के लिए आप इतनी बड़ी कुर्बानी दे रहे हैं, उस मोहब्बत का जो सेटअप होना चाहिए, यानी वीर ने इतनी बड़ी कुर्बानी क्यों दी एक लड़की के लिए, वो इतनी ज्यादा मोहब्बत ज़ारा से क्यों करता है, उसे यश चोपड़ा साहब को थोड़ा एक्सप्लेन करना चाहिए था, थोड़ा और इलैबोरेट करना चाहिए था, वो मिसिंग है। फर्स्ट हाफ थोड़ा स्लो है, मगर हां जहां तक सेकेंड हाफ की बात है दोस्तों, सेकेंड हाफ बहुत ज्यादा एंगेजिंग है, बहुत ही पावरफुल है। मैं आपको बतलाना चाहूंगा इस फिल्म में कई सीन्स हैं जो आपके दिल को छूते हैं। मसलन वो सीन जो कि अमिताभ बच्चन और Shahrukh खान के बीच में है। वहां पर अमिताभ बच्चन Shahrukh खान से कहते हैं कि मैंने एक सपना देखा था कि तू गांव में साइकिल चला रहा है और तेरे साइकिल के पीछे तेरी वोटी यानी तेरी पत्नी बैठी हुई है। और यहां पर अमिताभ बच्चन कहते हैं कि सपने में मैंने यह भी देखा कि वो जो लड़की तेरे साइकिल के पीछे बैठी हुई है वो ज़ारा है, यानी प्रीति जिंटा का किरदार है। और तब अमिताभ बच्चन कहते हैं कि जा ज़ारा से अपने दिल की बात कर ले। यह बहुत ही खूबसूरत सीन है। और एक और सीन जिसने मेरे दिल को छुआ दोस्तों, जब किरण खेर और Shahrukh खान आमने सामने बैठे होते हैं और जब किरण खेर Shahrukh खान से कह रही होती है कि तुम्हें एक बहुत बड़ी कुर्बानी देनी पड़ेगी, और Shahrukh खान कहते हैं कि आप जाइए, मेरी वजह से आपको कोई दिक्कत पेश नहीं आएगी। और तब किरण खेर उससे कहती हैं कि बेटा, क्या तेरे देश में सारे बेटे तेरी तरह होते हैं? तब Shahrukh खान मुस्कुराकर कहते हैं कि मैं ये तो नहीं जानता, मगर मेरे देश में सारी माएं तेरी जैसी होती हैं। आप जानते हैं खास बात क्या थी इस सीन की? यह फिल्म पाकिस्तान में भी रिलीज हुई थी। इस एक डायलॉग के जरिए यश चोपड़ा साहब ने या फिर आदित्य चोपड़ा ने, जिन्होंने इसके डायलॉग्स लिखे, उन्होंने न सिर्फ भारत के बेटों का सम्मान किया बल्कि पाकिस्तान की माओं का भी सम्मान किया। जी हां, और इसलिए ये डायलॉग, ये जो सीन है, बहुत खूबसूरत हो जाता है। इसके अलावा इस फिल्म की खास बात थी गानों का पिक्चराइजेशन, खासतौर से मैं यहां हूं, यहां हूं, यहां हूं, यहां। जब प्रीति जिंटा यानी जारा की सगाई हो रही होती है रजा के साथ, मनोज बाजपेयी के साथ, मगर उन्हें आसपास वीर दिखाई दे रहा होता है। बहुत ही खूबसूरत अंदाज में इस गाने को पिक्चराइज किया है, बहुत ही मुकम्मल गाना है दोस्तों। मैं चाहूंगा एक बार फिर आप YouTube पर जाइए, इस गाने को देखिए। हालांकि मैं जानता हूं Shahrukh के दीवाने इस फिल्म को कई बार देख चुके होंगे, तो मुझे बतलाने की जरूरत नहीं है, मगर आप में से जिन लोगों ने यह गाना नहीं देखा है उसकी खूबसूरती का एहसास इसे दोबारा देख के ही आपको मिलेगा। तो एक बार फिर इस गाने को जाकर देखिए। दोस्तों, जहां तक परफॉर्मेंसेस की बात थी तो एक से बढ़कर एक परफॉर्मेंसेस, और मैं शुरू करना चाहूंगा मनोज बाजपेयी से। मनोज बाजपेयी ने एक इंटरव्यू में कहा था कि इस फिल्म के विलन Shahrukh खान थे। बहुत बड़ी बात उन्होंने कह दी थी। और क्यों? क्योंकि रजा की तो शादी जारा से हो रही होती है, मगर वीर प्रताप आते हैं और सब कुछ बिगड़ जाता है। और उसके बाद मनोज बाजपेयी जो हैं वो वीर से अपना बदला लेते हैं और कहते हैं कि तुम्हारे पास दो ऑप्शंस हैं, या तो तुम बता दो कि तुम जासूस नहीं हो, तुम वीर प्रताप सिंह हो, मगर जैसे ही तुम यह बताओगे कि तुम वीर प्रताप सिंह हो तो जारा की जिंदगी बदनाम हो जाएगी, मैं उसकी जिंदगी को नर्क में बदल दूंगा। मगर हां, अगर तुम कुछ नहीं कहोगे तो ठीक है, जारा एक आबाद जिंदगी बिताएगी। मनोज बाजपेयी का एक स्पेशल अपीयरेंस है, मगर बहुत ही शानदार रोल किया है। इसके अलावा दोस्तों दिव्या दत्ता का शब्बो का किरदार है, बहुत ही प्यारा किरदार है। शब्बो आपके दिल को जीत लेती है, यानी कि पाकिस्तान में जो पंजाबी कही जाती है ना जिस अंदाज में, उसे बहुत खूबसूरती से शब्बो या दिव्या दत्ता ने कैप्चर किया है। इसके अलावा फिल्म में किरण खेर भी हैं, जी हां, जो जारा यानी प्रीति जिंटा की मां का किरदार निभा रहे हैं। इसके अलावा बोमन ईरानी भी हैं जो कि जारा के पिता का किरदार निभा रहे हैं, जहांगीर हयात खान। जहां तक इन दोनों एक्टर्स की बात है, किरण खेर ने शानदार परफॉर्मेंस दिया है, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस, जी हां।
और फिर इंडिया की बात की जाए, अमिताभ बच्चन और हेमा मालिनी एक छोटे से रोल में अमिताभ बच्चन जिसे कहते हैं ना, चमक जाते हैं। खास तौर से Shahrukh खान के साथ जो उनका इंटरैक्शन होता है, बहुत ही शानदार, बहुत ही दिल को छूने वाला इंटरैक्शन। और मुझे लगता है कि अमिताभ और हेमा मालिनी को लेकर फिल्म के फर्स्ट हाफ को चार चांद लग गए हैं। यकीनन जब तक अमिताभ बच्चन और हेमा मालिनी स्क्रीन पर रहते हैं ना, उनके सामने कोई नहीं ठहरता। Shahrukh खान भी नहीं ठहरते, प्रीति जिंटा भी उनके सामने पानी भरती हैं। यह है दोनों की स्क्रीन प्रेजेंस की ताकत। और मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा दोस्तों, ये वो दौर था जब अमिताभ बच्चन और हेमा मालिनी कई फिल्मों में आए थे। आपको याद है बागबान जो कितनी बड़ी हिट हुई थी। तो एक तरह से कहा जा सकता है कि फर्स्ट हाफ में चार चांद लगा दिए थे अमिताभ बच्चन और हेमा मालिनी ने। और अब बात प्रीति जिंटा और Shahrukh खान की। दोस्तों, जहां तक प्रीति जिंटा की बात है, प्रीति जिंटा ने एक पाकिस्तानी लड़की का किरदार बखूबी निभाया है। खासतौर से जो उनका वो सीन है ना अमिताभ बच्चन के साथ, अमिताभ बच्चन उन्हें साइकिल पर बिठाकर ले जा रहे हैं और तब प्रीति उनसे कहती हैं कि आपने गांव को कितना डेवलप किया, मगर आपने लड़कियों के लिए स्कूल नहीं खोला। बहुत ही खूबसूरत अंदाज में ज़ारा उनसे बात कहती हैं। और तब अमिताभ बच्चन कहते हैं कि 60 साल का यह हिंदुस्तानी आपके संस्कारों को नमस्कार करता है, सलाम करता है। बहुत ही खूबसूरत एक्सचेंज इन दोनों के बीच। और मेरे हिसाब से प्रीति जिंटा ने जितने भी रोल्स निभाए, चाहे वो दिल से हो, कल हो ना हो, या फिर इसके बाद वीर ज़ारा हो, इन तमाम फिल्मों में वीर ज़ारा का मुकाम बहुत ऊंचा है, क्योंकि बहुत ही इंटेंस रोल है। और ये ना भूलें, प्रीति जिंटा अमूमन बहुत ही चुलबुले किस्म के किरदार निभाते हैं, मगर बावजूद उसके एक बहुत ही शानदार किरदार, बहुत ही बेहतरीन अभिनय किया। और अब बात किंग खान की। दोस्तों, जहां तक स्क्वाड्रन लीडर वीर प्रताप सिंह का किरदार निभाने की बात है, Shahrukh खान का शानदार परफॉर्मेंस, बेहतरीन परफॉर्मेंस, यानी कि जिस तरह से Shahrukh खान ने उसे अंडर प्ले किया है, बेहतरीन performance. Squadron leader Veer Pratap Singh आपका दिल जीत लेते हैं। अब बात करते हैं 22 साल के बाद वाले वीर प्रताप सिंह की जो जेल में थे। दोस्तों, एक स्क्वाड्रन लीडर की उम्र जो होती है ना, वो करीब 32 से 35 साल होती है। अब मान के चला जाए कि 32 साल की उम्र में या 33 साल की उम्र में Shahrukh खान का जो किरदार था वीर प्रताप सिंह, वो पाकिस्तान की जेल में जाता है, वहां 22 साल रहता है। यानी कि Shahrukh खान का जो बुजुर्ग का किरदार है ना, उसकी उम्र करीब 54 या 55 इयर्स की होती है। अगर आप उस फिल्म को देखें ना, तो Shahrukh खान पूरी फिल्म में कांप रहे होते हैं। सबसे बड़ी बात, जेल के अंदर वीर प्रताप सिंह को टॉर्चर नहीं किया गया था। फिल्म देखिए, उसमें बात स्पष्ट हो जाती है, 22 साल तक वो खामोश रहते हैं, मगर जिस तरह से वो कांप रहे होते हैं ना, ऐसा लगता है कि वो किसी 55 साल के किरदार को नहीं निभा रहे हैं, ऐसा लगता है कि वो किसी 80 साल की उम्र का किरदार निभा रहे हैं।
हालांकि उनकी आंखों में इंटेंसिटी है, मैं डिनाई नहीं करूंगा, मगर जहां तक बुजुर्ग के किरदार को निभाने वाली बात है, वहां Shahrukh थोड़ा सा गड़बड़ा जाते हैं और मुझे लगता है उसकी एक वजह है। अगर आप अमिताभ बच्चन की पुरानी फिल्में देखें ना, जिसमें वो बुजुर्ग का किरदार निभा रहे हैं, मसलन अदालत, महान, इन तमाम फिल्मों में अमिताभ बच्चन जो है कांपते नहीं थे, वो अपनी आवाज में चेंज लाते थे, वो अपनी आवाज में मॉड्यूलेशन लाते थे। Shahrukh खान को भी कुछ उस तरह से करना चाहिए था। वो जिस तरह से कांप रहे थे ना, वो थोड़ी सी हैमिंग लगती है, थोड़ी सी ओवर एक्टिंग लगती है, और मुझे ऐसा लगता है उस बात को अवॉइड किया जा सकता है। अब वो सवाल जो आपके जहन में है कि Veer Zaara all time blockbuster क्यों नहीं बनी, इसके कई कारण हो सकते हैं दोस्तों। ये ना भूलें, वीर-ज़ारा उस वक्त के हिसाब से एक बहुत ही बोल्ड फिल्म थी, क्योंकि कुछ ही सालों पहले गदर आई थी और यह सनी देओल का दौर था जहां पाकिस्तान की पिटाई वो हर फिल्म में किया करते थे, चाहे गदर हो, इंडियन हो, हीरो हो। हालांकि उनकी भी फिल्में 2004 आते आते पिटने लगी थीं, इसीलिए फिर सनी देओल गायब हो गए थे एक लंबे अरसे तक। तो कहने का मतलब साफ है, यह वो दौर था जब पाकिस्तानियों के लिए हिंदुस्तानियों के मन में काफी नफरत थी, क्योंकि करगिल 1999 में हुआ था, उसके बाद आप जानते हैं हमारे पार्लियामेंट में अटैक हुआ था और इस सब के पीछे पाकिस्तान का हाथ था। और इस बीच में यश चोपड़ा लेकर आते हैं वीर-ज़ारा, तो इसलिए यह फिल्म काफी बोल्ड थी उस वक्त के हिसाब से। जहां तक मेरी वो बात कि यह फिल्म ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर क्यों नहीं बन पाई, ऑल टाइम हिट क्यों नहीं बन पाई, जिस कैटेगरी में दिलवाले दुल्हनिया या हम आपके कौन या शोले थी, उसकी वजह साफ है। फिल्म का फर्स्ट हाफ, फिल्म का फर्स्ट हाफ बहुत स्लो है। इसके अलावा जो अदालत में अनुपम खेर और रानी मुखर्जी के बीच में जो जिरह होती है, उसे और इंटेंस होना चाहिए था और पावरफुल होना चाहिए था। फर्स्ट हाफ में उनकी लव स्टोरी पर यश चोपड़ा साहब ने उतनी मेहनत नहीं की जिसकी हम उम्मीद कर रहे थे कि आखिर वीर-ज़ारा की जो लव स्टोरी है वो इतनी इंटेंस क्यों है, एक इंसान इतनी बड़ी कुर्बानी क्यों देता है, वो एयरफोर्स की नौकरी क्यों छोड़ देता है, पाकिस्तान क्यों आ जाता है। इसके लिए बहुत जरूरी था कि यश चोपड़ा साहब ने उस प्रेमाइस को, उस जमीन को दर्शकों को जो है बतलाया होता। और यकीन मानिए दोस्तों, अगर ऐसा होता तो वीर-ज़ारा Shahrukh खान की सभी फिल्मों के रिकॉर्ड तोड़ देती। चलिए, मेरा मानना है। बहरहाल दोस्तों, आज मैंने आपके सामने मेरी निगाह से वीर-ज़ारा का फिल्म REVIEW पेश किया। दिलचस्प बात यह है दोस्तों, कई पुरानी फिल्में एक बार फिर रिलीज हो रही हैं और मेरा वादा है कि इस मंच पर उन तमाम फिल्मों को आपके सामने नए अंदाज में मैं पेश करूंगा। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।
filmybaten with abhisar.